अलो दोस्तों फिर से मैं आप के लोगत या ये लेख्ट के आया हूँ तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नैरोलक का वाइट हाई ग्लोस के बारे में ये नैरोलक कम्पनी का प्रोडक्ट है ये एक रोण नाम से आता है ये 10 लिटर इसका दोस्तों आड़नर हो गया और दोस्तों 20 लिटर हो गया इसका वाइट सीलर तो चलिए दोस्तों बिना देरे किये बिना इसका अब हम माल बनाते हैं तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं आप एक डबा ये इसका अब हम माल बनाएंगे एक लिटर इसमें सीलर हो गया है देख सकते आप दोस्तों यह इसका दोस्तों सीलर है एक डबबा इसमें सीलर का जाएगा और दोस्तों जो ग् 차ुल इख सकते तोおい है tayक ड़िए पिर दो कि चलते है पी कि अ rights आग झाया है कि बादे कि दो विड़ didn't you कि पले का लोग community workMan 3 कि तोब प्रश बैज़ है कि एसका साल अज़ कि एसमें अभय नहा है डान्या स्केशच not..... तो दोस्तों जैसे क्या आप देख सकते हैं यह MDF बोर है और उसके वपर हम ने स्टार्टिंग में जो कोटिंग की थी वो की थी अपोक्सी की और उसके बाद हमने जो लगाया इस पर वोड़ फीलर से इसकी रिपेर करिये हैं वाइट वुड फीलर से तो दोस्तों देख सकते हो आप ये हमारा वाइट सीलर है ये पहला कोट है वाइट सीलर का और इसी तरीके से हम इसका दूसरा कोट करेंगे और दूसरा कोट करने के बाद फिर दो बारяться श्की रिपैर हो गी वूल फीलर से तो दोस्तों देख सकते हो आप यह हमारा सेकिंड कोट इस्टार्ट हो चुका है जैसे कि पहला कोट किया था सेम प्रोसेस से ऐसे ही सेकिंड कोट हमें उसी प्रोसेस से करना है इसका फिर सेक से इस्टार्ट हो आह प्रोसों और यह प्रोसेसे सेकिंड कोट मुस्तार्ट वाई आद करना है एक हमेहीं आहुत यहारो शाथ और फिर की करना हम्ंगात आप यह हमारा second coat हो चुका है हम देख सकते हो आप वाइटनेस हो चुका है और इसकी finishing भी देख सकते हो दोस्ता हम तो दोस्तों यह तो वीडियो हो गई इसकी सीलर की और नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा इसकी गलोसी के बारे में छोस्तों बारे में लाइब नेख यह हो अबटस्तों आपम टाया? झाल झाल झाल